Welcome friends, एक बार फिर आपका स्वागत है इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम SSC CGL 2019 के टायर वन का एक और पेपर सॉल्व करेंगे, जो कि हुआ था 4 मार्च 2020 को Shift_3 में। इस वीडियो में हम केवल Reasoning पार्ट को कवर करेंगे। अगर आप लोग एप्टीट्यूड पार्ट को भी देखना चाहते हैं तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करें। इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो एक सीरीज़ से रिलेटेड है। इसमें आपको बताना है कि क्वेश्चन मार्क के स्थान पर आपका क्या आएगा। तो सबसे पहले हम देखेंगे जो हमारी पहली संख्या है उसमें अगर हम प्लस टू ऐड करेंगे तो हमारी जो है दूसरी संख्या आ जाती है, ठीक है, पंद्रह सौ उनतालीस। अब अगर हम इस दूसरी संख्या में पंद्रह सौ उनतालीस में अगर हम प्लस फोर को ऐड करें तो हमारी तीसरी संख्या आ जाती है पंद्रह सौ पंद्रह सौ तैंतालीस। और अगर हम इस तीसरी संख्या में पंद्रह सौ तैंतालीस प्लस सिक्स ऐड करें तो पहले टू किया, फिर फोर किया, फिर सिक्स किया, तो यहाँ पर टू टू के डिफरेंस पे आपको ऐड करना है। यहाँ पे प्लस टू करना है, यहाँ पे प्लस सिक्स फोर करना है, यहाँ पे प्लस सिक्स करना है। जैसे ही आप प्लस सिक्स करेंगे तो आपका पंद्रह सौ उनचास आ जाएगा और यही हमारा जो है करेक्ट आंसर है। ये फर्स्ट नंबर वाला ऑप्शन हमारा करेक्ट हो गया। तो इस टाइप के क्वेश्चन को करने के लिए आपको सीक्वेंस मिलाना रहता है, जो पूरी सीरीज़ में सीक्वेंस रहेगा उसी सीक्वेंस से आपका आंसर आएगा, ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि एक डायग्राम है, उसको अगर हम बीच की एक्सिस से फोल्ड कर दें, यहाँ इस एक्सिस से अगर हम फोल्ड कर दें इसको तो क्या बनेगा। तो ऑब्वियसली यहाँ पे ब्लैक है और यहाँ पे ब्लैक, तो ब्लैक ब्लैक साथ में ओवरलैप हो जाएंगे और सफ़ेद सफ़ेद ओवरलैप हो जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारा फर्स्ट वाला ऑप्शन है, because ये ब्लैक ब्लैक ओवरलैप हो गए और ये जो वाइट वाइट ओवरलैप हो गए, यहाँ पे कुछ था ही नहीं तो कोई दिक्कत ही नहीं है। तो हमारा जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है वो हमारा करेक्ट हो जाएगा। बाकी देखिए आप किसी में भी ऐसा आपको नहीं मिलेगा, बाकी में उल्टा सीधा दिया हुआ रहेगा आपको कंफ्यूज करने के लिए। तो आपको कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है, आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है कि ये जब मोड़ेंगे तो ये जो काला वाला पार्ट है ये आपका काले वाले पार्ट पे ही ओवरलैप करेगा और वाइट वाला पार्ट आपका वाइट वाले पे ही ओवरलैप करेगा। तो सिंपली आपका जो डायग्राम बनेगा मोड़ने पर वो इस तरीके से बनेगा और यहाँ पे ब्लैक आएगा सिंपली। तो ये आपका फर्स्ट वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जब हम करेंगे तो इसमें थोड़ी सी थ्योरी दी हुई है, लेकिन बहुत ही आसान है, कोई कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है इस क्वेश्चन में। मैं आपको समझा देता हूँ। इस क्वेश्चन में सबसे पहले आपको बोला गया है product was marked for the sale with the label price which is at twenty percent discount on the printed price. मतलब एक जो वस्तु है, कोई भी वस्तु है, उसको बेचने के लिए रखा गया है, उसमें जो लेबल लगा हुआ है उससे ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट उसमें लिखा हुआ है। तो ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट मान लीजिए, यहाँ पे हम मान लेते हैं कि हंड्रेड रुपये की कोई वस्तु है, ठीक है, उसमें से अगर हमने बीस परसेंट घटा दिया तो कितना बचा, वो बचा हमारा एट्टी रुपीज़। तो एट्टी रुपीज़ उसमें लिखा हुआ है। उसके बाद नीचे लिखा हुआ है कि शॉपकीपर आपको दस परसेंट डिस्काउंट और देता है, तो इस पे दस परसेंट डिस्काउंट अगर आप निकालोगे तो एट रुपीज़ होगा, तो एट रुपीज़ और घटा देंगे तो कितना बचा, सेवेंटी टू परसेंट। जो उसकी प्राइस होगी वस्तु की उसका सेवेंटी टू परसेंट जो है प्राइस पे वो वस्तु बेची जाती है। तो अब आपको निकालना है कि customer what the four sixty eight, तो जो कस्टमर ने जो वस्तु है फोर सिक्सटी एट मतलब सेवेंटी टू परसेंट क्या है, फोर सिक्सटी एट है, ठीक है, फोर सिक्सटी एट में खरीदी। What is the printed price, तो आपका जो एक्चुअल प्राइस है वो आपको निकालना है। तो हम ऐसा मान सकते हैं कि मान लें कि उस वस्तु का जो प्रिंटेड प्राइस है वो एक्स है, तो एक्स का seventy two percent, seventy two percent तो हमें पता है ना उसका क्या है, सेवेंटी टू परसेंट क्या है, फोर सिक्सटी एट। अब सेवेंटी टू क्यों लिखा आपको पता होना चाहिए कि बीस परसेंट मैंने उसमें से जो पहले डिस्काउंट दिया था वो और बाद में जो दस परसेंट दिया वो दोनों घटा दिए हैं, तो आपका सेवेंटी टू परसेंट आया। अब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये आपका जो आएगा एक्स इज इक्वल टू इसको आ जाएगा four sixty eight into hundred upon में आ जाएगा आपका सेवेंटी टू, और जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा आपका सिक्स फिफ्टी, ठीक है ना। तो यही जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो छः सौ पचास रुपये हैं उतने की वस्तु जो एक्चुअल प्राइस थी वस्तु की, ठीक है ना, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्स्ट नंबर वाला ऑप्शन। तो ये देखो देखने में बड़े लगते हैं क्वेश्चन, बट बहुत ही बहुत आसान है, आपको पढ़ना जरूर चाहिए एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एक सीरीज़ वाला है, अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़ है, उसमें आपको क्वेश्चन मार्क के स्थान पर बताना है कि क्या आएगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे सबसे पहले पहला वर्ड है, आप यहाँ पे डी है और यहाँ पे एफ है, तो डी और ई एफ, तो एक ही वर्ड छोड़ा हुआ है बीच में, डी के बाद ई एफ, तो ई बस छूटा हुआ है, ठीक है बात। अब उसके बाद एफ के बाद जी और एच, जी एच, तो एफ के बाद जी छूटा हुआ है और एच यहाँ पे लिखेंगे तो एच आएगा। एक्चुअली एक एक छोड़ छोड़ के इनने लिखा हुआ है पहले वर्ड पे, तो डी के बाद ई छूटा हुआ है तो एफ आएगा, एफ के बाद जी छूटा हुआ है फिर एच आएगा। तो हमारा जो क्वेश्चन मार्क के स्थान पे वर्ड आएगा उसमें जो पहला अक्षर रहेगा वो एच आएगा, ठीक है ना। अब एच तो दो में है तो हम कंफ्यूज हो जाएंगे, तो हम क्या करेंगे नेक्स्ट वाला जो है उसको आ, उसको भी ऐसे ही सिंप्लीफाई करेंगे। तो यहाँ पे जो सेकंड वर्ड है वो ए है, यहाँ पे है सी है, तो ए और सी में कितना डिफरेंस है, एक छूटा हुआ है, ए के बाद बी छूटा हुआ है, सी आ गया, सी के बाद डी छूटा हुआ है तो ई आएगा, तो एच ई आएगा यहाँ पे। तो ये एच ई ई कौन कौन से में है, केवल एक में ही है, तो हमारे ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। अगर मान लो सेकंड में भी नहीं आता, दोनों में ई होता तो फिर हम नेक्स्ट चेक करते। तो हमें अगर पहले में ही मिल जाता है तो हमें एक ही चेक करना है, दूसरे में मिल जाता है तो दो वर्ड चेक करने हैं, और तीसरे में मिलता है तो फिर हमें तीनों करने हैं। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है, आपका जो आंसर है वो फर्स्ट नंबर वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको एक आकृति दी हुई है और नीचे क्वेश्चन आंसर में भी कुछ आकृति दी हुई है, तो आपको बताना है कि ये जो आकृति है किस क्वेश्चन आंसर आकृति में आपको मिलती है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं साफ साफ आपको दिख रही है ये और ये ये पूरा जो है ये आपका ये वाली पहली में ही मिल गया। तो आपको देखो इस तरीके के क्वेश्चन जो हैं आपको डायरेक्ट अपना जो प्रेजेंस ऑफ माइंड है पेपर में ही रखना है, क्योंकि जब आप ऐसा करोगे तो आपको ये क्वेश्चन तुरंत बन जाएंगे, क्योंकि ये आकृति आपको सिर्फ आपको ये दिया हुआ है और आपको ये देखना है कि कौन से में दिख रहा है, है ना। तो बहुत ही आसान होते हैं ये क्वेश्चन, तो ये आपको और किसी में भी नहीं मिलेगा। आप यहाँ पे देखोगे तो कन्फ्यूज़न करने के लिए आपको देखो इसमें भी दिया है, बट थोड़ा सा डिफरेंस आपको यहाँ पे मिलेगा। जब आप मिलाओगे तो आपको डिफरेंस मिल जाएगा कि क्या डिफरेंस है। तो आप ऐसे क्वेश्चन को बड़ी ही सावधानी से करें, बहुत ही आसान क्वेश्चन होते हैं, ठीक है ना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कोडिंग डिकोडिंग का। वैसे तो ये क्वेश्चन मैं आपको प्रैक्टिस के लिए देता हूँ, लेकिन एक मैं आपको बता देता हूँ क्योंकि स्पेशल कॉन्सेप्ट इसमें दिया हुआ है। आपको यहाँ पर सबसे पहले जे दिया हुआ है तो जे को यहाँ जे ही रहने दिया है, तो ऐसे ही यहाँ पे एन लिखा हुआ है तो हम एन को एन ही रहने दिया जाए, लेकिन एन तो चारों में है, तो अब हम फिर से उसको नेक्स्ट वर्ड को रेक्टिफाई करेंगे। तो यहाँ पे यू लिखा हुआ है तो इसको वी लिख दिया है, मतलब एक आगे का वर्ड लिख दिया है, तो यहाँ पे ई लिखा हुआ है तो हम एन की जगह फिर एन के बाद एफ लिख देंगे, ई के बाद एफ लिख देंगे। उसके बाद हमको यहाँ पे देखना है, यहाँ पे पी लिखा हुआ है और यहाँ पे ओ लिखा हुआ है, तो यहाँ पे ओ पी उल्टा ले लिया है, तो ऐसे ही हम यहाँ लेंगे। यहाँ पे क्या है, पी है, तो यहाँ पे भी ओ होना चाहिए, तो एन एफ ओ, ये दो में है एन एफ ओ। तो फिर से हम एक नेक्स्ट वर्ड चेक करेंगे। जब हम नेक्स्ट वर्ड चेक करेंगे तो यहाँ हमारा क्या है, टी है, ठीक है ना, आई है, सॉरी पी के बाद आई है, तो आई को क्या लिखा है, जे लिखा हुआ है, मतलब एक आगे का। तो ऐसे ही हम लिखेंगे टी के बाद यू आता है तो यू लिख देंगे, तो हमारा एन एफ ओ यू यहाँ पे एक ही वर्ड है इस तरीके का, तो ये हमारा करेक्ट आंसर है। अगर हमारा चार में भी नहीं आता तो हम पांचवा भी चेक करना पड़ता है, लेकिन हमारा यहाँ चार ही वर्ड चेक करने में हमें आंसर पता चल गया, तो अब हम यहाँ पे आगे चेक नहीं करेंगे, यही हमारा जो है फर्स्ट नंबर वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखेंगे, नेक्स्ट आपको चार अल्फ़ाबेटिकल कुछ वर्ड दिए हुए हैं, अ, कुछ शब्द दिए हुए हैं, आपको इनमें से सबसे अलग जो है वो छांटना है। तीनों किसी न किसी एक मैनर में सिमिलर होंगे, एक जैसे होंगे, एक है जो वो अलग होगा, तो अलग जो होगा उसको छांटना है। तो आप यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे आई जे लिखा हुआ है, एम एन लिखा हुआ है, तो आई जे का मतलब एक के बाद एक वाले, मतलब आई के बाद जे आता है तो वही लिखा हुआ है, एम के बाद एन आता है तो वही लिखा हुआ है, एफ के बाद जी आता है तो वही लिखा हुआ है, ए के बाद बी आता है, तो चारों सिमिलर हैं। अब नेक्स्ट हम चेक करेंगे, इसमें नेक्स्ट चेक करेंगे नेक्स्ट वाला, तो यहाँ पे जे के बाद के के एल एम तीन छूटे हुए हैं बीच में, उसके बाद एन आया हुआ है। इसी प्रकार से यहाँ पे एन ओ पी क्यू आर, तो मतलब तीन यहाँ पे भी छूटे हुए हैं, एन और आर के बीच में तीन वर्ड छूटे हुए हैं। अब यहाँ पे जी देखेंगे, जी के बाद एच आई जे, यहाँ पे के आना चाहिए लेकिन के की जगह यहाँ पे एल आ रहा है, तो यहाँ पे चार छूटे हुए हैं। अब नेक्स्ट हम चेक करते हैं B C D E F, तो यहाँ पे भी तीन छूटे हुए हैं, तो इन तीनों में एक जैसे हैं, ये जो चार छूटे हुए हैं जी और एफ के, जी और एल के बीच में चार वर्ड छूटे हुए हैं, इसीलिए डिफरेंट है, इसीलिए इसको हमने करेक्ट माना है। थर्ड नंबर वाला जो ऑप्शन है इसमें करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, wheat is related to bread, तो व्हीट जो होता है गेहूं, वो रिलेटेड होता है ब्रेड मतलब रोटी से, ठीक है। तो उसी प्रकार से शुगर केन जो होता है वो कैसे रिलेटेड है, जर्जरी, जर्जरी से रिलेटेड है, इसलिए ये आपका ऑप्शन जो है फोर्थ नंबर वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो है, आ, ये आपका बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, डाटा इंटरप्रिटेशन का क्वेश्चन है। तो ये आपके लिए आज के लिए होमवर्क में है, ये आपको होमवर्क में करना है और इसका आंसर जो है आपको पोस्ट करना है कमेंट में, ठीक है ना, कमेंट में पोस्ट कर, अगर आपसे नहीं बनता है तो आप इसको बता दें हमें कि ये क्वेश्चन नहीं बना है, तो मैं इसका जो सॉल्यूशन करके आपको कम्युनिटी पोस्ट में डाल दूंगा, तो आप वहां से इसको सॉल्व कर सकते हैं। आप कमेंट ज़रूर करें कि बना है कि नहीं बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम जब आप करेंगे तो ये सीरीज़ का क्वेश्चन है, इसमें अल्फ़ाबेट दिए हुए हैं, तो ए के बाद ई आया हुए थे, उसके बाद जे आया हुआ है, तो हम देखेंगे ए से ई के बीच में कितने छूटे हुए हैं, बी, ए, देखो यहाँ पे ए लिखते हैं, ए के बाद बी सी डी तीन छूटे हुए हैं और उसके बाद ई आया हुआ है। अब उसके बाद एफ जी एच आई, उसके बाद जे हुआ है, तो चार छूटे हैं। अब ऐसे ही हमें नेक्स्ट निकालना है तो उसमें हमें पांच छोड़ने पड़ेंगे, तो जे के बाद के एल एम एन ओ, ठीक है, पांच छोड़ दिए हमने, यहाँ पे पी आएगा, तो पी जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से भी आपको लॉजिक लगाना है, इसमें तीन, इसमें चार, इसमें पाँच, और जो नेक्स्ट आएगा उसमें छः छूटे हुए होंगे, तो ये ऐसे लॉजिक भी बनते हैं। तो पी पी जो है थर्ड नंबर वाला ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये फिर ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन है। तो मैं आपको हमेशा बोलता हूँ कि ब्लड रिलेशन से जो क्वेश्चन होते हैं उसको आप स्वयं से सॉल्व करें, अपने परिवार में जो है रिलेटिव्स को रिलेट करके सॉल्व करें, तो वो क्वेश्चन ज़्यादा आसानी से आपसे बनते हैं, ठीक है ना। तो इसलिए मैं इसको नहीं कराता हूँ, ये हमेशा ही आपके लिए ब्लड रिलेशन का जो क्वेश्चन है वो होमवर्क के लिए रहता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको डाइस दिया हुआ है, डाइस में आपको बताना है कि इक्वल टू के अपोजिट साइज क्या आएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे इक्वल टू है, अब यहाँ पे अब इसके अगल बगल जो मान लो कि ये ऊपर वाला सिरा है बराबर है, तो इसके जो अगल बगल हैं एक यहाँ पे और सामने साइड, चार रहेंगे ना, एक उस तरफ रहेगा, एक इस तरफ, एक इस तरफ, एक सामने साइड। तो इस तरफ और सामने साइड आपका क्या दिया हुआ है, परसेंटेज और प्लस दिया हुआ है। तो इसके परसेंटेज और प्लस तो आंसर नहीं हो सकते हैं, तो परसेंटेज तो वैसे भी कट हो गया, अब बचे कितने, तीन बचे। अब यहाँ पे हम दूसरे डाइस में आएंगे तो दूसरे डाइस में आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे आपको प्लस है, यहाँ पे परसेंटेज है, तो परसेंटेज के बगल में आपको दिया हुआ है, ठीक है ना, परसेंटेज के बगल में दिया हुआ है आपको डॉलर, ठीक है, और उसके बगल में दिया हुआ है स्टार, ठीक है। तो जब परसेंटेज के बगल में दिया हुआ है, मतलब किसी साइड पे ही होगा, परसेंटेज जहाँ पे है, परसेंटेज यहाँ पे है तो उसके बगल में दिया हुआ है, तो परसेंटेज के बगल में अगर स्टार और हैश दिए हुए हैं तो ये ये स्टार तो नहीं हो सकता बगल में दिया हुआ है, ये ऊपर है तो ये पॉसिबल है कि डॉलर हो जाए, ठीक है। अब नेक्स्ट जो हमारा थर्ड डाइस है उससे हम मिलाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हैश, हैश जो है, हैश और स्टार भी बगल बगल में है, ठीक है। स्टार नहीं था, ये ऑप्शन में ही नहीं था, अब स्टार के बगल में हैश भी आ गया तो ये भी ऑप्शन में नहीं है, तो ये तीनों ही ऑप्शन में नहीं होंगे। अब बचा हमारा डॉलर, तो डॉलर का जो निशान है वही आपका क्या होगा, आंसर होगा। तो आपका सेकंड नंबर वाला जो ऑप्शन है वो है आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको फोर जो है सिटीज़ के नाम दिए हुए हैं, आपको इसमें बताना है कि सबसे डिफरेंट कौन सा है। तो आप यहाँ पे देखोगे चेन्नई और गंगटोक और हैदराबाद, ये तीनों किसी न किसी स्टेट की जो है कैपिटल हैं, ठीक है। औरंगाबाद जो है कैपिटल नहीं है, ये एक सिटी भले ही है लेकिन किसी भी स्टेट का ये कैपिटल नहीं है। चेन्नई और गंगटोक और हैदराबाद ये तीनों किसी न किसी स्टेट के क्या हैं, आपके कैपिटल हैं, तो ये डिफरेंट हैं तीनों। और ये जो है औरंगाबाद अलग ही एक सिटी है, तो ये आपका औरंगाबाद करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें बताना है how many rectangle are there in the figure, तो इसमें रेक्टेंगल बताना है कि कितने रेक्टेंगल इस फिगर में दिए हुए हैं। तो इस टाइप के क्वेश्चन हर पेपर में आते हैं, इनका कोई लॉजिक होता नहीं है कि कोई फॉर्मूला हो जिससे आप निकाल सकें, इसको आपको डायरेक्टली गिनना होता है। तो इसमें हर टाइप के जितने भी रेक्टेंगल हैं, चाहे वो चतुर्भुज आयत हो या फिर समानांतर चतुर्भुज हो या कोई भी किसी भी टाइप का हो, सारे काउंट होंगे। अब मान लो ये एक चतुर्भुज बन रहा है तो इसको भी काउंट करेंगे, मतलब एवरी जो रेक्टेंगल काउंट होगा यहाँ पर। तो आप लोग काउंट करें फिजिकली, है ना, इसको दिमाग से अपने काउंट करना है। और यहाँ पे जब आप काउंट करेंगे तो 17 इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो है यहाँ पर डेंटिस्ट दिया हुआ है, उसके बाद डॉक्टर दिया हुआ है। तो डेंटिस्ट जो है काहे के अंतर्गत आता है, दांतों का डॉक्टर को डेंटिस्ट बोला जाता है, लेकिन ऑब्वियसली वो डॉक्टर के ही अंतर्गत आएगा। तो डेंटिस्ट क्या है, डॉक्टर के अंतर्गत आता है। उसी प्रकार से केमिस्ट्री किसके अंतर्गत आता है, साइंस के अंतर्गत आता है।
अब कोई भी आपसे पूछता है कि आपने कौन सा सब्जेक्ट लिया है तो आप बोल देते हो डायरेक्ट साइंस लिया है। तो साइंस होता है या तो बायोलॉजी होता है या फिर मैथ होता है। तो मैथ और बायोलॉजी दोनों के अंतर्गत आपका क्या आता है, साइंस के अंतर्गत केमिस्ट्री आता है। मतलब केमिस्ट्री आपका मैथ में भी रहता है और बायोलॉजी में भी रहता है, ठीक है ना। तो आप डायरेक्टली बोल देते हो कि साइंस लिया है तो वो समझ जाता है कि केमिस्ट्री ज़रूर होगा इसके सब्जेक्ट में। तो उसी प्रकार से अगर आप डॉक्टर बोल देते हो तो वो सम, किसी न किसी चीज़ का तो होगा, या हड्डी का होगा या फिर आपका जो है दांतों का होगा या किसी न किसी चीज़ का होगा। बट जो डेंटिस्ट है वो आपका डॉक्टर के अंतर्गत आएगा, आता है, और केमिस्ट्री है वो आपका साइंस के अंतर्गत आता है। सेम रिलेशन है, इसीलिए आपका जो आंसर है फोर्थ नंबर वाला ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें आपको बताना है कि मिरर इमेज क्या बनेगा। एक आकृति आपको दी हुई है, उसमें बताना है आपको कि इसमें अगर राइट साइड मतलब इस साइड एक मिरर लगा दिया जाए तो यहाँ पे कौन सी आकृति आपको बनेगी। क्वेश्चन में यही लिखा हुआ है। तो यहाँ पर इस टाइप के क्वेश्चन में आपको डायरेक्टली यहाँ पे एक बना के आपको देख लेना होता है कि यहाँ पे जो आएगा रेक्टेंगल आएगा, राइट एंगल ट्रायंगल कुछ इस तरीके से आएगा, ये बीच वाला सेम टू सेम रहेगा, ऊपर ही काला रहेगा। उसके बाद यहाँ पे एक सर्किल आएगा जो कि यहाँ पे सफ़ेद रहेगा, यहाँ पे नीचे काला रहेगा। उसके बाद यहाँ पे तीर आएगा और यहाँ पे ब्लैक वाला तीर आएगा नीचे की तरफ। तो इस टाइप से जो आकृति आपने यहाँ पे बनाओगे उसी से सिमिलर जो आकृति होती है, जैसे कि फोर्थ नंबर वाला जो ऑप्शन है आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये आपका जो है करेक्ट। अब यहाँ पे देखो सब सेम कर दिया है इन लोगों ने, लेकिन क्या है इस आकृति में आपको इसमें नीचे काला है, इसमें ऊपर काला है, तो आपको छोटा-छोटा चीज़ मिलाना पड़ेगा, ठीक है ना, क्योंकि आपको हमेशा कंफ्यूजिंग यहाँ पे देते रहेंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपको यहाँ पर चार संख्याएँ दी हुई हैं, चारों में आपको बताना है कि सबसे डिफरेंट संख्या कौन है, मतलब तीन में किसी न किसी तरीके से सेम रिलेशन होगा बट चौथी आपकी अलग होगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप 100, जैसे 11 का स्क्वायर 121 होता है, प्लस करेंगे कुछ भी तो मतलब 20 से ज़्यादा ही आपको ऐड हो रहा है, मतलब एग्जैक्ट आपका एक, एक सौ इक्कीस नहीं है, 121 से ज़्यादा, मतलब इनने कहीं कम से कम 25 इसको ऐड किया है इसमें। अब नेक्स्ट ऐसे ही करेंगे तो ये 17 का जो स्क्वायर होता है, 17 का जब स्क्वायर करेंगे तो ये होता है आपका 289, ठीक है ना, 17 का स्क्वायर होता है 289। तो ये अप्रोक्सीमेट एक एग्जैक्ट तो नहीं है बट अप्रोक्सीमेट, जैसे 17 का स्क्वायर करेंगे तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं 290, ऐसा 289 होता है लेकिन 290 लिख देंगे तो चलेगा, ठीक है। तो ये लगभग स्क्वायर के बराबर है, बाकी कोई भी स्क्वायर के बराबर नहीं है, काफ़ी दूर दूर है, ठीक है ना। तो इसीलिए आपका जो है 17 का स्क्वायर लगभग में two eighty nine, eighty nine होता है, तो 290 भी उसको अप्रोक्सीमेट इक्वल लिख सकते हैं, इसीलिए आपका ये स्क्वायर के बराबर है, इसीलिए आपका ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। डिफरेंट है तीनों से, बाकी तीनों नहीं है। ये आप यहाँ पे देख लो, 10 का स्क्वायर करेंगे तो 100 आता है, लेकिन 23 प्लस 23 करेंगे तभी आता है। अब 14 का स्क्वायर कर लो तो 196 आएगा और प्लस उसमें लगभग आपको थर्टी वन ऐड करना पड़ेगा। अब ग्यारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस होता है, प्लस उसमें अगर पच्चीस करेंगे तभी ये आता है, ठीक है ना। तो काफ़ी दूर दूर है आपको, आ, आ, ये पास है स्क्वायर के, इसीलिए आपका ये करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका आ, एक कोडिंग डिकोडिंग का है। तो इसमें आपको एक न्यू कॉन्सेप्ट आया है, इसलिए बता देता हूँ इसको। यहाँ पे ई लिखा हुआ है, तो ई आपका जो अल्फ़ाबेट है उसमें पाँचवें नंबर पे आता है, तो आपको पीछे पाँच लिखना है, ठीक है ना। जैसे यहाँ पे ओ लिखा हुआ है तो ये ओ कौन से नंबर पे आता है, पंद्रहवें नंबर पे आता है, तो पंद्रह आपको आगे ना लिख के पीछे लिखना है, ठीक है ना। उसके बाद आपको आर कितने नंबर पे आता है, ई जे ओ टी वाई, तो आपको इजोटी एक फार्मूला होता है, इजोटी, ठीक है ना। तो ये पाँच होता है, ये दस होता है, ये पंद्रह होता है, बीस होता है, ये पच्चीस होता है। तो ये आपको याद कर लेना है, जिससे आपको इसके सीक्वेंस आसानी से याद हो जाएंगे। अब हम जैसे कि कर रहे थे यहाँ पे टी का, ओ का जो सीक्वेंस होता है वो कितना होता है, फिफ्टीन होता है। आर का जो सीक्वेंस होता है वो कितना होगा, आर का जो सीक्वेंस होगा वो होगा एट्टीन हो जाएगा, ठीक है ना। उसी प्रकार से आपको सारे सीक्वेंस निकालना है और आगे लिखते जाना है। जैसे ही आप लिखोगे तो आपका जो आंसर आ जाएगा, वै, वैसे तो आपका आंसर पहले में ही आ गया क्योंकि फिफ्टीन लास्ट में किसी में भी नहीं है, केवल इसी में है, तो आपका एक ही मिलाने पे जो है सेकंड वाला ऑप्शन करेक्ट आ जाता है। बट न्यू कॉन्सेप्ट ये है कि इसमें जो है आपको जो आगे वाला वर्ड है उसका संख्या पीछे लिखना है, ठीक है ना। इसी प्रकार से ओ का जो वर्ड पंद्रह आता है सीक्वेंस नंबर, वो आपको पीछे लिखना है, ठीक है ना। तो ये आपको पीछे से आगे लिखते जाना है, जो आपका आएगा वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस केस में आपका सेकंड नंबर वाला जो ऑप्शन है वो आपका करेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको वेन डायग्राम बनाना है। तो वेन डायग्राम जब आप बनाओगे तो इसमें लिखा हुआ है ऑल सिंगर्स आर डांसर, तो सारे जो सिंगर हैं वो क्या है, सिंगर को एस से डिनोट कर देते हैं और डांसर को डी से, तो सारे सिंगर क्या हैं, डांसर हैं। अब नेक्स्ट जो बनाते हैं, no dancer is a plumber, तो no dancer is a plumber, तो कोई भी डांसर प्लम्बर नहीं है, तो प्लम्बर को पी से, तो इसका इसका कोई रिलेशन नहीं है। अब नीचे कंक्लूजन देखते हैं, no plumber is a singer, तो no plumber is a singer correct जो है कंक्लूजन है, कोई भी प्लम्बर सिंगर नहीं है, कोई भी प्लम्बर सिंगर से कनेक्ट नहीं है। दूसरा है सम सिंगर्स आर प्लम्बर, तो some singers are some singers are plumber, तो सम सिंगर्स आर प्लम्बर ये भी नहीं है, ठीक है ना, ये भी नहीं है। नेक्स्ट है आपका some dancers are singer, some dancers are singer, तो सम डांसर, कुछ डांसर हैं जो सिंगर नहीं है, सिंगर हैं, सम डांसर्स आर सिंगर, तो ये करेक्ट है। तो आपका पहला और तीसरा करेक्ट है। तो आप यहाँ पे नीचे जाएंगे, देखेंगे पहला तीसरा कंक्लूजन जिसमें सही लिखा है वही आपका करेक्ट हो जाएगा। तो आप देखेंगे फोर्थ नंबर वाला ऑप्शन आपका करेक्ट दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन जब आप करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में आप यहाँ पे देखेंगे कुछ आकृति दी हुई है सीक्वेंस वाइज, तो इसमें आपको जो क्वेश्चन मार्क के स्थान पर जो आकृति आएगी वो बताना है। तो यहाँ पे आपको एक एक आकृति मिलाना होती है। यहाँ पे आप देखें कि जो त्रिभुज है ये पहले आपका कहाँ गया, इधर गया, तो मतलब कुछ इस तरीके से ये घूम रहा है। तो यहाँ पहले यहाँ आया, अब यहाँ आया, अब कहाँ आएगा, यहाँ पे आपका त्रिभुज होना चाहिए। नेक्स्ट देखेंगे हमारा ये तीर, तो सबसे पहले आप देखेंगे ऊपर गया तो इसका डायरेक्शन चेंज हो गया, फिर इधर आया तो फिर ऊपर हो गया, इधर आया तो फिर नीचे हो गया, तो यहाँ पे नीचे। तो जिसमें चारों आपके जो सीक्वेंस है वो मिल जाएं तो वो आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। मैंने दोनों बता दिए, त्रिभुज का भी बता दिया, इसका भी बता दिया, इसका भी कुछ नहीं है। ये आपकी देखो इसमें क्या है, ऊपर इसकी नुकीली साइड ऊपर है, ए, ये इधर गया तो नुकीली नीचे हो गई, फिर ये नीचे आया तो नुकीली साइड ऊपर हो गई। अभी ये यहाँ, यहाँ आएगा और नुकीली साइड इसकी कहाँ रहेगी, यहाँ ऊपर है तो नीचे रहेगी, तो ये वाला आपका हो गया। ऐसे ही ये हो गया, ये आपका सबसे पहले यहाँ था फिर नीचे आया, मतलब ये इस डायरेक्शन में जा रहा है, है ना, तो यहाँ पे ये आया, यहाँ आ गया, फिर उसके बाद यहाँ आ गया। अब इसके बाद कहाँ जाएगा, ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा लेकिन किस तरफ रहेगा, यहाँ काला रहेगा और यहाँ पे सफ़ेद रहेगा। तो ये आपको ऐसे मिलाना है सीक्वेंस वाइज। तो इस केस में आपका जो है फर्स्ट नंबर वाला ऑप्शन है, जब आप मिलाओगे तो ये आपका करेक्ट हो गया, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आप जब करोगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको सिटीज़ के नाम दिए हुए हैं और उनकी पॉपुलेशन, अकॉर्डिंग टू पॉपुलेशन, जो उनकी पॉपुलेशन है मतलब जनसंख्या है, उसके हिसाब से आपको जमाना है। तो यहाँ पे आप सबसे पहले देखेंगे तो जो उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश की जनसंख्या क्या है, सबसे ज़्यादा है, तो फोर्थ नंबर वाला सबसे पहले आ जाएगा। उसके बाद हम देखेंगे मध्य प्रदेश की जनसंख्या है तो उसके बाद दूसरा आ जाएगा। उसके बाद हम देखेंगे आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश की है तो वन आ जाएगा। उसके पास आप, उसके बाद आपको देखना है हिमाचल प्रदेश तो पाँच आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर तीन आ जाएगा अरुणाचल प्रदेश। इसके लिए आपको जनसंख्या का बढ़ता हुआ क्रम भी याद होना चाहिए। तो आपको यहाँ पर दो चीज़ों की परीक्षा ली जा रही है, एक तो Reasoning की और दूसरी आपकी जीके के ज्ञान की। जी जीके का आपका कितना नॉलेज है उसका आपको पूछा जा रहा है। तो आपको कुछ इस तरीके के क्वेश्चन कभी-कभी आ जाते हैं जिसमें नॉलेज का यूज़ भी होता है, तो आपको तैयार रहना है। तो इस केस में आपका जो है थर्ड वाला ऑप्शन आपका इस वाले सीक्वेंस से मेल खाता है, तो थर्ड वाला आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपको करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको यहाँ पर दिया हुआ है एक वेन डायग्राम। तो इसमें आपको कुछ वर्ड दिए हुए हैं, जैसे कि वेन डायग्राम में रेक्टेंगल रिप्रेजेंट करता है इंजीनियर को, जो रेक्टेंगल है आपको वो इंजीनियर को रिप्रेजेंट करता है। सर्किल आपको रिप्रेजेंट करता है मैनेजर को, तो ये मैनेजर को एम लिख देता हूँ। और जो ट्रायंगल है वो आपको रिप्रेजेंट करता है मैरिड को, कि ये मैरिड है, मैरिड को एम ए लिख देता हूँ। तो आपको यहाँ पर दिखा, दिखाया गया है कि how many pupils are married but not engineer. तो मैरिड हैं बट इंजीनियर नहीं है। इसका कहने का मतलब ये है कि ऐसे इसमें लोगों की संख्या निकालनी है कि जो ट्रायंगल में तो हैं, ठीक है, ट्रायंगल में तो हैं, नहीं सॉरी रेक्टेंगल में तो हैं बट क्या है, ये ट्रायंगल में नहीं है, ठीक है। तो ऐसे कितने होंगे, तो ऐसे कितने लोग होंगे जो ट्रायंगल में हैं लेकिन रेक्टेंगल में, रेक्टेंगल में हैं लेकिन ट्रायंगल में नहीं है, है ना। इंजीनियर तो हैं बट मैरिड नहीं है, तो ऐसे कितने लोग हैं। यहाँ पर जब आप निकालोगे इनकी संख्या तो यहाँ पर आप निकाल सकते हो, जैसे कि आ, तो मैरिड बट नॉट इंजीनियर, तो मैरिड बट नॉट इंजीनियर तो रेक्टेंगल में नहीं है लेकिन ट्रायंगल में होना चाहिए। तो ट्रायंगल में ऐसे कितने हैं जो ट्रायंगल में हैं लेकिन रेक्टेंगल में नहीं है, तो रेक्टेंगल में नहीं है तो कितने बचे ट्रायंगल में, तेरह प्लस सोलह, तो ये कितने हो जाएंगे, ट्वेंटी नाइन। तो आपका ट्वेंटी नाइन जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखना है आपको थोड़ा सा। नेक्स्ट है आपका सिंपल क्वेश्चन है, एक इक्वेशन दी हुई है, आपको पूछा गया है कि कौन से दो चिन्ह हैं जिनको इंटरचेंज कर दिया जाए तो हमारा जो इक्वेशन है वो सेटिस्फाई हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे, आपको सबसे पहले सब में करके देखना है कि कौन सा इंटरचेंज होगा, लेकिन वन ट्वेंटी वन जो, जो भाग और गुणा वाला है, इंटरचेंज वाला है, वो आपका सटीक बैठेगा। तो यहाँ पर एक सौ इक्कीस प्लस ग्यारह माइनस इंटू, इंटू के स्थान पे क्या आएगा आपका बयालीस इंटू, सॉरी मैं छोटे में लिख देता हूँ, यहाँ पे एक सौ इक्कीस प्लस ग्यारह माइनस बयालीस, और उसके बाद गुणा के स्थान पे आपको भाग लिखना है, तो भाग हम नीचे कर देते हैं, सिक्स आएगा, और यहाँ पे भाग की जगह आपको गुणा लिख देना है सेवन। तो यहाँ पर छः एकम छः, छः सत्तर बयालीस, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा एक सौ इक्कीस प्लस ग्यारह और माइनस में आ जाएगा फोर्टी नाइन, ठीक है, यहाँ एक सौ इक्कीस है। जब आप इसको सॉल्व करेंगे पूरे को तो ये आएगा आपका एट्टी थ्री, तो मतलब इक्वेशन क्या है, सेटिस्फाई हो गई, यही हमें चाहिए था। तो ये हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा इस सेकेंड नंबर वाला ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें आपको सिमिलरिटी ढूंढना है। इसमें बोला गया है कि ऐसे ऑप्शन को आपको छांटना है जो ऊपर दिए गए जो है आंकड़ों से सिमिलर हो, सेम वे में लिखा गया हो। तो आप यहाँ पे देखेंगे सत्रह लिखा हुआ है, उसके बाद चौबीस, तो सत्रह में अगर सात जोड़ेंगे तो ये चौबीस आता है। तो ऐसा कोई लिखा हुआ है जिसमें सात जोड़ने पे आता है? यस, यहाँ पे देखिए आप बारह, बारह में अगर सात जोड़ा तो उन्नीस आ गया, और उन्नीस दूनी क्या होता है अड़तीस, तो अड़तीस में आपने क्या किया, उन्नीस दूना होता है अड़तीस, और अड़तीस प्लस करेंगे टू तो ये आपका क्या आ जाएगा, फोर्टी आ जाएगा। तो आपका जो है ए नंबर वाला ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना।
अब यहाँ पर आ, बाकी सब में आप मिलाएंगे तो किसी में भी आपको इस तरीके का नहीं मिलेगा, ठीक है ना। यही एक वर्ड है, यही एक ग्रुप ऑफ नंबर है जो आपका दिए हुए क्वेश्चन के ग्रुप से मैच करता है। तो आपको इस तरीके का लॉजिक भी लगाना पड़ता है क्वेश्चन में, ठीक है ना। तो आपको याद ध्यान रखना है, ये सब ध्यान से पढ़ना है, प्रैक्टिस करना है। आप इस क्वेश्चन पेपर को पढ़ें, ध्यान से पढ़ें और उसके बाद एक बार खुद से प्रैक्टिस करें, ठीक है, कि कैसे एक बार देखो आवाज़ म्यूट कर लें और उसको फिर से अपने मन से सॉल्व करते जाएं क्वेश्चन को, तो ये एक आ, आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। और इस चैनल पर मैं ऐसे ही वीडियोस लाते रहता हूँ, क्वेश्चन पेपर सॉल्व कराता रहता हूँ। तो इस वीडियो को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो, और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आज के वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, धन्यवाद।